हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दरोगा परीक्षा 2021 जो कि 26 दिसंबर 2021 को दो शिफ्ट में होने वाला है। लाखों अभ्यर्थी इस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। काफ़ी अभ्यर्थी चिंतित इस बात के लिए हैं कि जब भी वो इतिहास का आपको चैप्टर खोलते हैं तो बहुत कम समय में इतिहास के चैप्टर बंद कर कर ये सोचते हैं कि हम इतिहास ना पढ़ें, क्योंकि इतिहास काफ़ी बड़ा है और कम समय में हम नहीं पढ़ सकते हैं। मैं आपको बता दूं, जितना प्रीवियस ईयर एग्जाम हुआ है उसको मैं आपको पढ़ने के बाद और क्वेश्चन देखने के बाद ये एनालिसिस पर पहुंचा हूं कि इतिहास के कुछ चुनिंदा चैप्टर है जहां से BPSSC हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। जब भी BPSSC एग्जाम लिया या उससे पहले जो BSSC एग्जाम लिया है वो हमेशा प्रश्न वहां से पूछा हुआ है। ठीक, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो भी मैं Top 20 आपको निकाला हूँ टॉपिक, अगर ये Top 20 topic को आपको पढ़ लीजिएगा तो मैं आपको पूरे दावे, दावे के साथ कर रहा हूं कि 90% प्रश्न यही Top 20 आपको टॉपिक से आने वाले हैं और आप आराम से एग्जाम में पास हो सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको टॉप नहीं करना है, आपको कितना कर लेना है कि प्रीलिम्स में आपका रिजल्ट आ जाए। और प्रीलिम्स में रिजल्ट लाने के लिए अभी भी आपके पास अच्छा खासा समय बचा हुआ है। मैं मात्र इतिहास की ये 20 टॉपिक बताऊंगा और ये 20 टॉपिक आपको एक सरसरी निगाह से देखना है और जरूर ये पढ़ लेना है। एग्जाम में जाने से पहले 2 से 3 बार जरूर पढ़िएगा। डेली भी 1 घंटा आप देते हैं, 1 से 1.5 घंटा, तो एग्जाम से पहले 2-3 बार आप जरूर पढ़ लीजिएगा इस टॉपिक को। I hope आप जरूर पढ़िएगा, मैं आपको टॉपिक बताऊंगा। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर चाह रहे हैं कि मैं ये सभी टॉपिक खत्म करा दूं और कुछ चुनिंदा प्रश्न करा दूं जहां से आपका डायरेक्ट प्रश्न बन सकता है, तो भी कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और मैं बताता हूँ कि इतिहास के कौन से 20 टॉपिक है जहाँ से हमेशा प्रश्न पूछा जाता है और इस बार भी प्रश्न आने की पूरी संभावना। चलिए इतिहास के टॉपिक यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। Top 20 topic जो कि भारतीय इतिहास से है, जो कि एग्जाम में आपके इतिहास से जो प्रश्न पूछा जाता है कहीं ना कहीं यही टॉपिक से आपका प्रश्न पूछा जाता है। और हमेशा प्रश्न आप अगर देखे होंगे प्रीवियस ईयर का, तो जो भी मैं टॉपिक बता रहा हूं इसको आप मिला सकते हैं। ठीक है, पिछली बार जो भी स्टूडेंट पास किए थे उनको मैं टॉपिक बताया था, आप देखेंगे जिस टॉपिक को मैंने बताया था उस टॉपिक से डायरेक्ट क्वेश्चन निकल कर आया था। इस बार मैं आप लोगों को भी बता रहा हूं, ये टॉपिक जरूर पढ़ कर जाइएगा एक से अधिक बार। सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता, यहां से आपको पढ़ लेना है। यहां पर क्या सबसे महत्वपूर्ण है आपको पढ़ना कि नदी के किनारे कौन सा स्थल, अ, है। जैसे कि पिछली बार क्वेश्चन पूछा था कि लोथल किस नदी के किनारे है, तो भोगवा नदी के किनारे। और याद रखिएगा फर्स्ट शिफ्ट में भी प्रश्न पूछता है और सेकंड शिफ्ट में भी। यहाँ से यह भी पूछ सकता है कि कौन से स्थल से कौन सा साक्ष्य मिला है, जैसे कि कृषि करने का कहाँ से साक्ष्य मिला है, जैसे कि घोड़े का अवशेष कहाँ से मिला है। ये क्वेश्चन आपके पर-, दरोगा में पूछा हुआ है, ये ध्यान में रखिएगा। और ये भी याद रखिएगा कि कोई स्थल, जैसे आपको पूछ सकता है कि कालीबंगा किस राज्य में है, ये आपसे पूछ सकता है, तो ऐसे स्थल भी आपको याद रखना है, ये ध्यान में रखिएगा। फिर आता है दूसरा नंबर पर वैदिक संस्कृति। वैदिक संस्कृति में आपको देख लेना है ऋग्वेद से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि गायत्री मंत्र का कौन सा आपको मंडल में उल्लेख है, ये प्रश्न दे देगा आपको। तो ऐसे जो प्रश्न पूछे जाते हैं ये वैदिक संस्कृति से पढ़, पढ़ लेना होगा आपको। और कोई भी बुक पढ़िए, कोई भी बुक निकालिए, लेकिन पढ़ लीजिएगा जरूर, ठीक, अगर इतिहास के सभी प्रश्न आपको करना है तो। तीसरे में आपको महाजनपद काल, महाजनपद काल में 16 महाजनपद के बारे में आपको मिलता है। इसका सा-, कहाँ से ये मिला है, जैसे अंगुत्तर निकाय हुआ, भगवती सूत्र हुआ, वहां से मिला है। और ये आपको 16 महाजनपद की राजधानी आपको देख लेना है, क्या है, 16 महाजनपद की राजधानी, और वो कौन से क्षेत्र में पड़ता है ये जरूर देख लीजिए, क्योंकि सबसे ज्यादा प्रश्न यहीं से बनता है। फिर जैन धर्म, बौद्ध धर्म, देखिए हर बार एग्जाम हुआ है दरोगा का, हर बार क्वेश्चन बना, बना हुआ है, एक से ज्यादा ही क्वेश्चन बना हुआ है, ये देख लीजिएगा। जैन धर्म भी और बौद्ध धर्म भी दोनों को कंपेयर करके पढ़िएगा, आराम से एक दो घंटा में दोनों चैप्टर फरिया देंगे, ठीक। तो जैन धर्म, बौद्ध धर्म और इससे रिलेटेड बनने वाले प्रश्न भी मैं आपको करा दूंगा, आप लोग बोलिएगा तभी तो आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना होगा कि मैं आपको जो भी ये बीस टॉपिक है इससे रिलेटेड प्रश्न करा दूं जो कि एक्सपेक्टेड है, क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। देखिए मौर्य काल, मौर्य काल में आप देखिएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य आपको पढ़ लेना होगा। और मौर्य, मौर्य काल जो है इसमें आपको देखिएगा किस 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 आपको जो है राजा को हराकर मौर्य का, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य ने किसको हराकर अपना मौर्य वंश की स्थापना किया था, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौन थे, उनके द्वारा बुक क्या लिखा हुआ था, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन से आपको राजदूत आए थे। ऐसे जो आता है चंद्रगुप्त मौर्य से ही सबसे ज्यादा प्रश्न बन जाता है। फिर आपको अशोक महान, बिंदुसार, ये सब जो है महान महान जो शासक है यहाँ से प्रश्न पूछता है। और जो लास्ट शासक कौन है ये से नाम आपको पूछ देता है। तो मौर्य वंश भी देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ से हमेशा प्रश्न बना हुआ है। फिर आता है गुप्त काल। देखिए कम समय में आपको वही टॉपिक पढ़िए या पहले जो टॉपिक आप पढ़ चुके हैं तो उसमें से ये टॉपिक छांट लीजिए और इसको ज्यादा से ज्यादा रिवीजन कीजिए जो मैं बता रहा हूँ, ठीक। गुप्त काल से ऐसा कभी हुआ ही नहीं है कि प्रश्न नहीं आया बिहार दरोगा में, एक से दो क्वेश्चन पक्का आया है गुप्त काल से। और यह याद रखिएगा जैसे समुद्रगुप्त से ज्यादा प्रश्न बनते हैं, सबसे ज्यादा समुद्रगुप्त से बनते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय से प्रश्न सबसे ज्यादा बनते हैं, तो ये आपको याद रखिएगा, गुप्त काल भी आपको देख लेना है, ठीक। फिर दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत मतलब कि गुलाम वंश, उसके बाद जो अलग अलग वंश आए हैं तो उसको सजाने का दे देता है, गुलाम वंश के संस्थापक दे देगा, खिलजी वंश के आपको संस्थापक दे देगा, तुगलक वंश के संस्थापक दे देगा, तो ये सब भी आपको ले, लेकर चलना है। और जो महत्वपूर्ण जैसे कि आपको इल्तुतमिश से क्वेश्चन बन जाता है, बलबन से क्वेश्चन बन जाता है, अलाउद्दीन खिलजी से क्वेश्चन बन जाता है, कुतुबुद्दीन ऐबक से क्वेश्चन बन जाता है, सिकंदर लोदी से क्वेश्चन बन जाता है। ये सब जो है यहाँ से आपको दिल्ली सल्तनत मात्र आप तीन से चार घंटे में आराम से पढ़ लीजिएगा पूरा दिल्ली सल्तनत, ठीक। अगर पहले से आप पढ़े होंगे तब पर भी, और नहीं पढ़े होंगे तब पर भी आप आराम से इतने घंटे में पढ़ सकते हैं, ठीक। फिर आपको मुगल काल, मुगल काल लंबा चैप्टर है, इस पर एक दिन आपको कम से कम देना होगा, क्योंकि इसमें जो भी आपको जैसे कि जो भी आपको है मुगल काल में, जैसे कि बाबर से स्टार्ट होता है, बाबर हुआ, हुमायूं, अकबर हुए, शाहजहां हुआ, आपको जहांगीर हुआ, तब जहांगीर के बाद ही आपको शाहजहां आएंगे, तो उसके बाद औरंगजेब आएगा। ये आपको जो मुख्य रूप से ये वाला जो है ना, जो राजा का मैंने नाम बताया, इनके के बारे में देख लीजिएगा, ये क्या क्या कहाँ बनवाए हैं और इनका कार्यकाल कैसा था और ये कब समय आप किस समय में ये आपको राजा बने थे और इनके द्वारा कुछ प्रमुख किया हुआ कार्य, ठीक। सबसे ज़्यादा आपको प्रश्न अकबर से आता है और आपको कहाँ से आता है, सबसे ज़्यादा प्रश्न अकबर से आता है और शाहजहां से, और उसके बाद औरंगजेब से प्रश्न आता है। ये भी ध्यान में रखिएगा, ये सब आप याद रखिएगा, जो जो मैं आपको बता रहा हूँ उसे नोट कर लीजिए। फिर मराठा साम्राज्य हमेशा प्रश्न पूछा हुआ है मराठा से और ज़्यादातर लोग क्वेश्चन गलत कर देते हैं। यहाँ पर फैक्चुअल जितना भी डाटा है याद कर लीजिएगा, क्योंकि मराठा से भी प्रश्न आपका पूछा जाता है, ठीक। अब आप यहाँ पर आपको मॉडर्न स्टार्ट होता है, मध्यकालीन और प्राचीन मिलाकर मैंने आपको कितना टॉपिक बताया, नौ टॉपिक बताया। अब ग्यारह जो टॉपिक होगा ये आपके लिए होगा मॉडर्न के लिए, ठीक। यहाँ पर यूरोपीय, यूरोपियों का आगमन, भारत में यूरोपियों का जैसे चौदह सौ अंठानवे में सबसे पहले पुर्तगाली वास्को डी गामा आता है, तो वहाँ से यूरोपियों का आगमन होता है। अलग अलग क्षेत्र में कौन कौन यूरोपीय आए थे, कब समय में आए थे, कौन से फैक्ट्री स्थापित किए थे, कहाँ पर, ये सब जरूर देख लीजिएगा, क्वेश्चन पूछता है मिलान करने के लिए, ठीक।
ग्यारह देखिए ब्रिटिश सत्ता का सत्ता का विस्तार, जो ब्रिटेन वाले आते हैं अपना सत्ता का कैसे विस्तार करते हैं, जैसे कि पहले बंगाल से शुरुआत करते हैं, उससे पहले आपको देखिएगा मैसूर में भी और कहीं ना कहीं पंजाब में भी, मतलब चौतरफा वो कहीं ना कहीं अपना साम्राज्य विस्तार करते हैं, जिसमें से प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ, आपको इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ, ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है यहाँ पर प्रत्यक्ष शासन करने के लिए आपको ब्रिटेन वालों को, मतलब कि अंग्रेजों का। बारह नंबर टॉपिक है उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी में सामाजिक धार्मिक आंदोलन, जाति, जातिगत, जनजातीय और किसान और मजदूर आंदोलन। सबसे पहले जैसे कि राजा राममोहन राय के बारे में पूछ सकता है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में, दयानंद सरस्वती के बारे में पूछ सकता है, विवेकानंद के बारे में पूछ सकता है। ये सब जो भी धार्मिक आपको आंदोलन हुए थे, आपको आर्य समाज की स्थापना कब हुआ था, ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुआ था, ठीक, ये सब आपको जो प्रश्न पूछा जाता है ये यहीं से पूछा जाता है। और ये टॉपिक दिया हुआ है, आप कोई भी बुक निकालिए, टॉपिक निकालिए और पढ़ लीजिए, आधा घंटा का टॉपिक है, आराम से आपको बन जाएगा क्वेश्चन। फिर जनजातीय विद्रोह कहाँ पर हुआ है, उसके मुख्य नेता कौन थे, ये सब भी देख लीजिएगा, क्षेत्र भी देख लीजिए, जैसे मोपला पूछ सकता है इस बार, तो मोपला याद रखिएगा, पक्का आपको पूछेगा, ठीक। तो यहाँ पर याद रखिए किसान और मजदूर आंदोलन भी याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन के बारे में आपको जो क्रांति हुआ था, इसमें क्या पूछता है, ये पूछता है कि कौन से क्षेत्र से थे, जैसे कि जगदीशपुर आरा से आपको वीर कुंवर सिंह थे, वैसे पूछा जाएगा कि कौन से क्षेत्र से थे और जो अंग्रेज दमन किया था उसका नाम पूछ देता है। बस यही आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पूछता है कि ये लखनऊ से कौन थे, आपको ये पूछ सकता है कि दिल्ली से कौन थे, फैजाबाद से कौन थे, ऐसे प्रश्न आपको पूछा जाता है, ठीक। देखिए चौथे चौदह नंबर है कि नरमपंथी और उदारवादी चरण, अठारह सौ पचासी जब कांग्रेस का स्थापना होता है और उन्नीस सौ पाँच तक, ये आपको नरमपंथी या उदारवादी चरण जो है पॉइंट वाइज लूशन पे देखिए, देखिएगा या कहीं भी बुक में आपको पढ़ लेना है, इसमें ज़्यादा आपको दिमाग अपनी खपाने की जरूरत नहीं है, ठीक। फिर पंद्रह नंबर पर देखिएगा गरमपंथी या उग्रवादी चरण जो कि उन्नीस सौ पाँच से लेकर उन्नीस सौ सत्रह तक होता है, जो फैक्ट है उसे पढ़ना है, ठीक। फैक्ट यहाँ से पढ़ लेना है, ये आपको याद रखना है, ठीक। यहाँ से आप गरम गरमपंथी या उदारवादी चरण जो लूसेंट पढ़िएगा तो ये पंद्रह बीस मिनट का आपका हो जाएगा आराम से। गांधी युग, गांधी युग सबसे जरूरी है, तीन से चार क्वेश्चन यहाँ से आपको डायरेक्ट टपकता है, या तो गांधी जी से सब आ जाता है या गांधी जी द्वारा जो भी आंदोलन शुरुआत किया गया था और उसमें सहभागी भागी बने थे गांधी जी, वहां से पूछता है। जैसे चंपारण से स्टार्ट होता है, भारत छोड़ो आंदोलन तक आपको जाता है, तो यहाँ से आपको जरूर देख लेना है, ठीक। फिर आपको सत्रह नंबर पॉइंट देख लीजिए, ब्रिटिश साम्राज्य के गवर्नर जनरल और वायसराय। मैं आपको बता दूं कि गांधी जी से रिलेटेड जितना भी प्रश्न है मैं आपको पचास प्रश्न करा दूंगा, उसका चिंता मत कीजिएगा, और एग्जाम में कहीं ना कहीं वहीं से आपकी प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक। ब्रिटिश साम्राज्य का गवर्नर जनरल और वायसराय, बंगाल से शुरुआत होता है गवर्नर का पोस्ट, फिर गवर्नर जनरल बनता है, फिर भारत का गवर्नर जनरल बनता है, फिर वायसराय बनता है। ये सभी मैं आपको बता दूं कि सभी आपको ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है कि कौन प्रथम बने हैं, कौन के बाद कौन सा एक्ट आया है तो बदलाव हुआ है, और कौन के काल में क्या कार्य हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। किसके काल में, जैसे कि आपको सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछा हुआ है पिछली बार दरोगा में दो, दो से तीन क्वेश्चन वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक पर पूछा हुआ है। हो सकता है इस बार लॉर्ड डलहौजी पर पूछ दे, उस हो सकता है कि आप इस बार आपको कर्णवाली से प्रश्न पूछ दे, हो सकता है कि आपको वेलजली से प्रश्न पूछ दे, तो यहाँ से करजन से पूछ सकता है, तो ये आपको जरूर पढ़ लेना है, ठीक। अब देखिए 18 देख लीजिए कि कांग्रेस का अधिवेशन और संबंधित आपको जो आपको कहाँ पर हुआ है, जैसे कि कांग्रेस का अधिवेशन, जैसे कि महात्मा गांधी के बारे में पूछ सकता है, बेलगांव अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो 1924 में आपको हुआ था। अभी आपको पता है कि 2021 है, तो 2021 का कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ था ये पूछ सकता है आपको, या 2022 में जो आपको लिया गया था असहयोग आंदोलन वापस, वो आप कौन से कांग्रेस अधिवेशन में, या उसके बाद कौन से कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, उसके बाद कौन से आपको दल बना था, ये स्वराज दल जो बना था आपको उसके बाद ही तो बना था उन्नीस सौ तेईस में, तो वो भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन कौन बनाए थे, ठीक। ये देखिए 19 नंबर पॉइंट में आप देख लेना है स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित पुस्तक और उनके लेखक। कुछ पुस्तक होते हैं और लेखक होते हैं, पक्का यहाँ से क्वेश्चन आता है, तो ये भी आपको देख लेना है। कुछ संगठन होते हैं, कौन संगठन को बनाए हैं उनके आपको वो भी देख लेना है, ठीक। तो यहाँ से उन्नीस नंबर पॉइंट है और यहाँ पर बीस नंबर पॉइंट आज का लास्ट है कि प्रमुख राजवंश, संस्थापक और राजधानी, जो अलग अलग प्राचीन से लेके आप देखिएगा मध्यकालीन तक जो जो राजवंश है, अब क्षेत्रीय भी देख सकते अलग अलग जो राज्यों में है, जैसे दक्षिण वाला भी देख लीजिएगा, कहीं ना कहीं चोल का संस्थापक देख लीजिएगा कम से कम, और उनकी राजधानी कहाँ था ये देख लीजिएगा। मैं ये नहीं पूरा हूँ कि पूरा डिटेल्स इतिहास पढ़िए, ये देख लीजिएगा। देखिए ज़्यादा मैं टॉपिक नहीं, आप लोग द्वारा बोला गया था सर टॉपिक बताइए जहां से हम पढ़ें तो आराम, आराम से पास हो जाए, ये टॉपिक है और मुझे पूरा भरोसा है जिस दिन आप एग्जाम देकर आइएगा, जब क्वेश्चन पेपर मैं सॉल्व कराऊंगा तो हर टॉपिक से मैं बताऊंगा कि देखिए ये टॉपिक मैंने बताया था, आप लोग पढ़ कर नहीं गए इसलिए आपका क्वेश्चन गलत हुआ, ठीक। ये क्वेश्चन आपको यहाँ से देख लेना है, आप लोग बोलिएगा तो ढाई से तीन सौ क्वेश्चन टॉप मैं आपको करा दूंगा इतिहास से जो भी ये टॉपिक है, और आराम से आप एग्जाम देने जाइएगा तो कोई भी डाउट नहीं होने वाला है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि मैं टॉपिक कराऊं कि नहीं कराऊं, ये कमेंट बॉक्स में जरूर आप लिख कर बताइएगा। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके पास जितना समय बचा है उस समय में ये टॉपिक पढ़ लीजिए, आराम से स्कोर कर लीजिएगा इतिहास में। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।